तो भाई लोग कैसे हो आप लोग? तो swallowed Star के नेक्स्ट इन Novel के एपिसोड नंबर 71 में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना न भूलें। तो जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा कि Luo Feng फाइनली वापस लैंड पे आ चुका होता है, तो अब बबाता Luo Feng से कहता है कि ग्रेट निर्वाणा के पहले ही धरती पे स्ट्रॉन्ग वॉरियर आना शुरू हो गए थे और मुझे उन वॉरियर्स को यहाँ तक लाने के लिए क्लाउड कॉन्टैक्ट वाइन को ग्रो कराना पड़ा और उसमें तीन मोइन क्रिस्टल को ऑब्जॉर्व कराना पड़ा और इसके बाद दो मोइन क्रिस्टल को पाउडर बना के उन प्लांट स्पीड को भी बनाना पड़ा। लेकिन Hong और बाकी सब इसे मिलते ही ले लिए और फिर मैंने मोइन क्रिस्टल को यूज करके एक एम्परर लेवल मॉन्स्टर को भी ग्रो कराया ताकि जितने भी स्ट्रॉन्ग वॉरियर्स हैं उनको मैं यहाँ अट्रैक्ट कर सकूँ। और फिर जैसे ही तुम लोग यहाँ आए तो मैंने सबको एक एक करके अपने पास बुलाने लगा और मैंने उसमें से हाईएस्ट मेंटल कैपेसिटी वालों को खोजना शुरू किया और मैंने तुम्हारी जगह पे आठ मोइन क्रिस्टल जानबूझकर लगाए ताकि मैं तुम सबका टेस्ट ले सकूं और मैंने इसलिए किया ताकि मैं तुम्हारा टेस्ट लेने आया था। और कुछ क्रिस्टल के बाद ही मैं जो चाहता था वो सारे चीज़ हो गए थे और जैसा कि मैं इस शिप से बाहर नहीं जा सकता था इसलिए मैंने तुम्हारे सबकॉन्शियस को ट्रिक करके अपने पास बुलाया और ऐसे ही तुम मेरे शिप पे आए। अब Luo Feng ये सब सुनकर शौक हो गया होता है कि और वो सोचता है कि शुरू से लेके अभी तक सब बबाता का ही प्लान था। मिस्टी आइलैंड पे प्लांट स्पिरिट और मोइन वॉन्स का वहाँ पे होना और फिर एक एम्परर लेवल बीस्ट का वहाँ पे आना, ये सब एक प्लान था। अब बबाता Luo Feng को क्लाउड कॉन्टैक्ट वाइन के प्रोसेस को स्टार्ट करने के लिए बोलता है और बबाता उसे इंस्ट्रक्शन देते हुए कहता है कि तुम बैठ जाओ और अपने फ्रेश ब्लड को वहाँ पे यूज करना है और उसे अपने कलाई को भी काटना है जिसमें से ब्लड बाहर आएगी और उससे क्लाउड कॉन्टैक्ट वाइन एब्जॉर्ब करेगी। अब Luo Feng ऐसा ही करता है और उसके बाद उसका ब्लड बाहर आता है जिसे क्लाउड कॉन्टैक्ट वाइन एब्जॉर्ब कर लेता है। लेकिन Luo Feng का रिजनरेशन प्रोसेस बहुत ही फास्ट होता है इसलिए वो हील हो जाता है और इसको ऐसा प्रोसेस बार बार करना पड़ता है और अपने ब्लड को निकालना पड़ता है। और अब वो क्लाउड कॉन्टैक्ट वाइन Luo Feng के ब्लड को एब्जॉर्ब करने लगता है। अब थोड़ी देर बाद Luo Feng को वो क्लाउड कॉन्टैक्ट वाइन का फीड भी कराना था। अब बबाता कहता है कि इसे ट्रेजर की ज़रूरत है और वो एक फ्रूट को Luo Feng को देते हुए कहता है कि ये तुम्हारे हाइब्रिड कॉपर एसेंस से भी ज़्यादा कॉस्टली है। अब ये सुनकर Luo Feng और भी हैरान होता है कि ये इतना ज़्यादा महंगा है।
और वो ये समझ जाता है कि बबाता के पास बहुत सारे चीज़ है जो कि बहुत ही ज़्यादा महंगे है और उसके सोच से भी ऊपर है। और अब जब वो क्लाउड कंटेक्ट वाइन को उस फ्रूट को खिला लेता है तो उसके बाद उसका कलर चेंज होने लगता है और उसका कलर चेंज होकर ग्रीन से डार्क रेड हो जाती है। और बबाता उसे अपने स्किन के अंदर रखने को बोलता है और कहता है कि मैंने जो फ्रूट दिया है वो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है और इसे डाइजेस्ट करने में बहुत टाइम लगेगा। अब Luo Feng भी उसे अंदर रख लेता है और Luo Feng को ये महसूस होता है कि उन दोनों के माइंड जुड़ चुके हैं और वो वाइन Luo Feng को एक बच्चे जैसा लग रहा था और ऐसा लग रहा था जैसे कि वो Luo Feng का एक बच्चा हो। और अब फिर बबाता Luo Feng को बताता है कि इसके पहले फीडिंग जब कंप्लीट होती है तो तुम्हें फिर ब्लैक गॉड आर्मर सूट की कोई ज़रूरत नहीं होगी, ये तुम्हें अपने आप प्रोटेक्ट करेगी और इसकी प्रोटेक्शन लेवल भी बहुत ज़्यादा हाई होती है। अब फिर Luo Feng बबाता से एक सवाल पूछता है कि अगर मैं हाइब्रिड कॉपर एसेंस को यूज करके लड़ूंगा तो मैं किस लेवल तक के अगेंस्ट फाइट कर पाऊंगा। तो बबाता कहता है कि अभी के मुताबिक जितनी तुम्हारी स्पीड पावर है तुम मुझसे एक स्टार ट्रैवल लेवल सिक्स के साथ आराम से फाइट कर पाओगे, लेकिन जब तुम मेरे मास्टर की तरफ से दिए गए मैनुअल और ट्रेनिंग के बेसिक को भी कंप्लीट करोगे तो तुम उससे किसी भी स्टार ट्रैवलर लेवल एट को आराम से हैंडल कर सकते हो। यहाँ तक कि थंडर गॉड अपनी पूरी ताकत भी लगा दे तो भी वो तुम्हारा कुछ नहीं कर पाएगा। अब Luo Feng ये सुनकर शौक हो जाता है और उसका दिल जोर जोर से धड़कने लगता है। से ऐसा देखकर बबाता कहता है कि तुम इतना शौक क्यों हो रहे हो, तुम एक यूनमो प्लैनेट के डिसिपल हो और इन सबको तुम्हें आराम से हैंडल करना सीखना चाहिए। और तुम्हारे टीचर भी एक अनडाइंग बैंक थी और वो अनडाइंग बैंक के चैंपियन थे और, और अनडाइंग बैंक्स पे ऐसे कोई भी लेवल का बंदा नहीं था जो उनका मुकाबला कर पाता। अब Luo Feng के मन में एक सवाल था जो वो बबाता से पूछता है कि आखिर मास्टर अपने दुश्मनों के हाथों कैसे मारे गए, वो तो इतने ज़्यादा पावरफुल थे कि उनके सामने कोई भी नहीं टिक पाता है। अब बबाता Luo Feng से पूछता है कि क्या तुम सच में इसका जवाब जानना चाहते हो, तो Luo Feng कहता है कि हाँ। तो बबाता कहता है कि अगर तुम्हें इस सवाल का जवाब चाहिए तो सबसे पहले तुम्हें एक अनडाइंग बैंक बनना होगा, तब जाके तुम इस सवाल का जवाब जानने के वर्दी होगे। अब ये सुनकर Luo Feng कहता है कि पर ये तो बहुत ही लंबा टाइम लगेगा, मुझे तो सेक्टर लॉर्ड बनने में ही एक लाख साल लग जाएंगे, लेकिन अनडाइंग बैंक पता नहीं मैं कब बनूंगा, ये तो बहुत ज़्यादा लंबा टाइम है, मुझसे सब्र नहीं हो रहा है। अब बबाता कहता है कि लेकिन तुमको तो ये करना ही पड़ेगा।
अब फिर हमें सीन चेंज करके Luo Feng के फाइटर जेट को दिखाया जाता है, जो कि जियांगनान सिटी में पहुंच चुका होता है। और फिर Luo Feng अपने फाइनली घर पे पहुंच जाता है और वो वहां जाके अपने फैमिली से मिलता है। अब Luo Feng के फैमिली Luo Feng को वापस देखकर बहुत ज़्यादा खुश होते हैं। उनको ये नहीं पता होता है कि तीन चार दिनों में Luo Feng के साथ क्या हुआ है। फिर Luo Feng जाके आराम करता है और अगले सुबह ही वो Hong के हेडक्वार्टर्स के लिए निकल जाता है। और रास्ते में वो सोचता है कि मैं अपने पेरेंट्स को हमेशा से स्पिरिट्स ऑफ नेचर देना चाहता था ताकि मैं उन्हें स्ट्रांग बना सकूं और इस बार मैं उसे फाइनली ले सकूंगा। और बबाता भी कहता है कि स्पिरिट ऑफ नेचर के बाद जो भी चीज़ें रहेंगी वो वो तुम मुझे देना, मैं उन्हें हैंडल कर लूँगा। अब आपको याद होगा कि Hong ने मोइन क्रिस्टल के ट्रेडिंग के लिए यूज करने के लिए कहा था, जिसकी प्राइस ट्वेंटी स्टार थी। अब Luo Feng हेडक्वार्टर्स में आ जाता है, जहाँ पे Luo Feng के स्वागत के लिए तीन लोग होते हैं, जिनमें से दो वॉरगॉड्स होते हैं और एक और कौन है उसको आप थोड़ी देर बाद में जानोगे। Luo Feng हेडक्वार्टर्स में जाता है और वहाँ पे सारे लोग उसके सम्मान में सर झुका रहे होते हैं और Luo Feng एक हाई पोस्ट का आदमी था, इसलिए वो वहाँ पे आराम से जा रहा होता है, उसे किसी भी सिक्योरिटी की ज़रूरत नहीं थी कि उसे स्कैन किया जाए। अब वो डायरेक्ट हेड के पास जाता है। अब हेड के पास पहले ही ये न्यूज आ चुकी होती है कि Luo Feng हेडक्वार्टर्स में आया हुआ है और जब Luo Feng अंदर जा रहा होता है तो बबाता Luo Feng के माइंड में शौक होते हुए बोलता है कि ये तो इंटरस्टेलर टेलीपोर्टेशन शिप है, वैसे तो ये डैमेज शिप है लेकिन मैं इसका सर्वे करना चाहता हूँ, लेकिन एक्सेस ब्लॉक है इसी कारण मैं इसका सर्वे नहीं कर पा रहा हूँ। अब Luo Feng बबाता से पूछता है कि आखिर तुम सर्वे क्यों करना चाहते हो और इससे तुम्हें मिलेगा ही क्या, वैसे भी ये शिप हेड को बिलोंग करता है। तो बबाता कहता है कि यूनमो प्लैनेट का शिप बहुत ज़्यादा डैमेज है और उसे रिपेयर नहीं किया जा सकता है और अभी के लिए फ़िलहाल हम इसको रिपेयर भी नहीं कर सकते हैं, इसलिए मैं कोई और रास्ता ढूंढ रहा हूं ताकि तुम्हें यूनिवर्स में ट्रैवल करा सकूं। Luo Feng बबाता से पूछता है कि तो क्या ये शिप उड़ सकती भी है? तो बबाता रिप्लाई में कहता है कि नहीं, ये शिप नहीं उड़ सकती है, लेकिन इन सबको देखकर मुझे लगता है कि धरती पे बहुत सारी यूनिवर्स की स्पेसशिप मौजूद है, इसलिए मैं सोच रहा हूँ कि एक नई शिप बनाया जाए जिससे कि हम यूनिवर्स में ट्रैवल कर सके। अब Luo Feng शौक हो जाता है जब वो सुनता है कि बबाता एक स्पेसशिप बनाने की बात कर रहा है। ये सुनकर बबाता फिर से अपने गर्व की बात करने लगता है और कहता है कि क्या तुम्हें मैं ऐसा छोटा मोटा एआई दिख रहा हूँ, मैं चाहूँ तो एक स्पेसशिप बड़े ही आराम से बना सकता हूँ। अब Luo Feng भी यूनिवर्स को देखना चाहता था, इसलिए वो भी इसके लिए क्यूरियस था।
बबाता को स्पेसशिप बनाने के लिए कई सारे मेटल्स की ज़रूरत थी और एलियन स्पेसशिप के पार्ट्स की ज़रूरत थी। फिर ऐसे ही बातें करते करते Luo Feng हेड के पास पहुंच जाता है। तो भाई लोग इसी के साथ ये वीडियो भी खत्म होती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और देखते हैं कि Luo Feng आखिर वहाँ आया तो क्या-क्या खरीदा और उसे क्या-क्या मिलता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।